जए मातादी दोस्तो मैं आपका इंजीनियर शर्मा एक बार फिर आपके लिए अपनी नई वीडियो लेकर आया हूं मेरी इस नई वीडियो में मैं आपको यह बताऊँगा कि कैसे आपकी उमर कम हो सकती है और आपको उन गलतियों के बार में बताऊंगा जो आपकी उमर को कम करती है तो चलिए अब हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते है जिस व्यक्ति के तन्वन को कोई रोग नहीं है उसके पाथ संसार की सबसे बड़ी दौलत है निरोगी काया कोई भी सुख भोग सकती है रोग रस शरीर नरक के समान दुख देता है शास्त्रों में मानव कल्यान के लिए बहुत सारी बातों का वर्नन किया गया है जिनसे व्यक्ति का संपूर्ण वतिक्त परभावित होता है कुछ लोग अमी परिवार में पैदा होकर भी गलत काम करके गरीबी का जीवन जीने को विवश हो जाते हैं वहीं दूसरी और गरीब परिवार में पैदा होकर सत कर्मों से वैभव संपन जीवन जिया जा सकता है उसी तरह भाग्य में लंबी उमर होने पर भी रोज मर्रा के जीवन में कुछ गल्तियां करके इनसान अपनी उमर कम करता है हिंदू शास्त्रों में मास खाने की मनाई है किसी बेजुबान की अपने सवार्थ के लिए हत्या करके उसे खाना कहां तक उचित है फिर भी बहुत सारे लोग बहुत जाव से मास खाते हैं बासी मास को खाना उमर को कम करता है गरुड पुडान में कहा गया है कि रात को दहीं खाने से सेहत पर बुरा परबाब पड़ता है और रात को दहीं खाने से उमर भी घटती है शास्त्र कहते हैं सूर्योदे से पहले बिस्तर को त्याग देना चाहिए सूर्योदे के बाद सोने से शरीर पर रोग अपना बसेरा बना लेते हैं सुबह उठकर सूर्य दर्शन करने से शक्ती और उर्जा में विदी होती है शास्त्रों के अनुसार सूर्यास्त के वक्त कभी भी नहीं सोना चाहिए इससे सेहतों पर भावित होती ही है साथ में उमर भी कम होती है चिंता चिता का दवार है जिवन है तो समस्याइं भी आएंगी चिंताओं का डट कर मुकाबला करें अन्यथा वो आपको अंदर से खोखला कर देगी और आपकी चिंता आपको चिता तक पहुँचा देगी शास्त्रों के अनुसार वीर्या की हिफाज़त करनी चाहिए पौरूई शक्ती वीर्या में होती है जो अधिक महतुन करने से कशय हो जाती है ब्रहमा महुरत में और ज्यादा महतुन करने से उमर कम होती है अपने किसी प्रियजन को अंतिम विदाई देने जाएं तो जल्दी ही वहां से वापिस आ जाएं शम्शान का दुआ उमर को कम करता है शम्शान के पास गर भी नहीं लेना चाहिए उसी तरह दुम्रपान है जो सेहत और उमर को हानी पहुँचाता है इस तरह ये छोटी छोटी गलतियां त्याग कर आप अपनी उमर को बढ़ा सकते हैं आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी ये आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं मेरी नई नई वीडियो के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद जैमाद आदे